सिर्मोर जिला के कॉलेजों में प्राध्यापकों की कमी को लेकर आए दिन चात्र विरोध जता रही हैं जिला के संगड़ाहा कॉलेज के बाद अब हरिपूर धार कॉलेज के चात्र प्राध्यापकों की कमी को लेकर सडकों पर उतर गए हैं चात्र संगठन SFI ने चेतावनी दी है यदि आगामी सोमवार तक प्रध्यापकों की नहीं की गई तो महा विद्याले के सभी चात्रों को लाम बंद किया जाएगा चात्र संगठन SFI के बैनर तले दर्जनों चात्रों ने रोश्रैली निकाली और नायब तहसीलदार के माध्यम से सरकार को एक ग्यापन भेजा चात्र नेताओं का कहना है कि हरिपूर थार कॉलेज में मात्र दो प्रध्यापक है जिससे चात्रों की पढ़ाई प्रभावित हो रही है उन्होंने इस बात पर विरोध जताया कि कुछ दिन पहले हरीपुर्थार कॉलिज से दो प्रध्यापकों को डेपूटेशन पर संगढ़ा कॉलेज भेजा गया जिसका असर हरीपुर्थार कॉलेज में पढ़ रहे चात्रों की पढ़ाई पर पढ़ रहा है नायब तहसीलदार को सौंपे ग्यापन में छात्र संगठन स्फाई ने चेतावनी दी है कि यदि आगामी सुमवार तक प्रध्यापकों को कॉलेज में न्युकत नहीं किया गया तो कॉलेज के सभी छात्रों को लाम बंद किया जाएगा स्टाफ को यहां से डिप्यूट किया गया है उससे कही ना कहीं महविद्याले के अंदर जो पढ़ाई है वो बाधित हो रही है और चात्रों को जो है उसके कारण कख्षाई नहीं लग पा रही है तो हम प्रधेश सरकार से यह मांग करना चाते हैं कि जल्द से जल्द महाविद्याले के अंदर से कपी को पूरा किया जाए चाहिन और तमाम चात्र समुदाय को लामबद करते हुए जो हां दोलन को आगे बढ़ाएगी और क्रमिक अंशन के अंदर जो है सो मंगलबार के बाद जब महाविद्याले के अंदर शुरू किया जाएगी कॉलेश में रिक्त पड़े पद एक बड़ी परिश्णानी बने हुए हैं सुटी चैनल के लिए नाहन से सती शर्मा की रिपोर्ट